कर एंस कर था हमने कल एंड ता करे स्टाट कर था कहां पर साथ किया था था हम्ने या लें पर तीक और उसके बाद हमने सीखा था यहां पर कि कंफिग्रेशन कैसे लेखते हैं का एन दोर हम इ BBQ और मैं कि चलिए अब आगे बढ़ते हैं इसमें तो एक बार दुबारत से रिवाइस करते हैं सारे स्लिवर्स को और उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे उसके आगे का ठीए जैसे कि यहां पर हो गया हली ना की रब से फर्याद बेटी मांगे कार स्कूटी बाप रोए सेकंड येर लाए फिर अपने पास आगया बोरोन, एलिमीनियम, गैलियम, इंडियम, थैलियम, ठीक है उसके बाद केटना, सिले, जिन, सनी पहने, महीं पापपा आईश्वरे सबसे विंदास, उल्ड स्टाइल से टीपो, फिर कल बाहर आई आउंटी ही ना ने आकर छे रन लिये ठीक है इतन जिसमें किया गया, मतलब टांगो पर उनके नजर पड़ी, आसमांचम का बिली कड़के, ऐसाम फारामुष मंचले टिक ली जड़की, ठीक है, यहां तक अपना कम्पलीट हो गया था, इस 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 इसी सिपेंस में स्टार्ट कर दो, कलर करने की कोज़ोरत नहीं है, जैसा है ऐसे ही नॉर्मल, एक अमटाव बेसिक तरीके से, कैसे लिखता है जैसा है, मैं दिखाता हूँ यहां पर, सिंपल, यहां पर फेर हाईटरोजन डालने स्टार्ट करो, घलियूम, ठीक है, फिर हाईटरोग लिथियूम, बैरिलियूम, ठीक है, फिर बोरोन, कार्बन, बाब प्रोई ठीक है एंड केल्चियम के बाद क्या जाया था इसकेंडियम टाइटेनियम विनेडियम क्रोमियम मैगनीज आयरन कोबाल्ट निकल कॉपर जिंग फिर बैगन अलू गाजर इन थैला केटरना सिले जीन्स सनी पहने नहीं पापा एश्च्वारिया सबसे बिंदा ओल्ड स्टाइल से टीपो फिर कल बाहर आई आंटी हीना ने आकर छे रण लिये ठीक है इतना कपलीट हो गया आगे बढ़ जाते हैं सेकेंड इयर लाएंगे एसी ती जरा हाफ वे नवाब थे करोड मोल वाला मन तक्रे विल्यम क्रोम एंगनेस आईरन तो फिर रूठा उसामा कौन रहेगा इर्रेगुलर नहीं पड़ोगे पितोगे ख्यूं आ गया हूं और जिंक कैडमियम जिंक कैडमियम और मरकरी ठीक है यह उगया पूरा क्या डी ब्लोक यह पूरा क्या हो गया एस ब्लॉक और यह पूरा देखा था जो की नीचे की सखते था इस तरफ इस तरीके से ठीक है क्या क्या है एक बार बना लेते हैं जल्दे से तो यहां पर लेंटिनेर्ड है और यहां पर अक्टिन हो ठीक है ना फिर ले सिर पर नदियां प्रेम की समाई यूही गदगद तब दिल हुआ और तुम अब लोटो ठीक है एलिमेंट्स हो गए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, क्यारा, बारा, तेरा, चौदा, टांगो पर उनकी नजर, पड़ी, आसमान, चमका, बिजली, कड़की, एहसान, फरामोश, मनचली, निकली, लड़की ठीक है, यह हो गया, एंटायर प्रियोडिक्टेवल, जो कि हमने कल याद करी थी, पर्सो भी याद करी थी, ठीक है, अभी तक अब याद नहीं है, तो अभी पैन को प्यटाओ, इतने ही रफ तरीके से इसे लिखो, क्योंकि लिखने से ही याद होगा, और सजा सजा के लिख है, तो 1S1 हो गया, ठीक है, वैसे देखा जाए, तो हाइड्रोजन से जाए, कैल्चन तक तो आइज इस याद होना चाहिए, बीस अलिमेंट तो याद होनी, बीस ने तीस याद होने चाहिए, अगर ये तीस याद हैं, तो सब कुछ अपने आप याद हो जाए, बसमों कोई इस यह और मेंट होने है, ये तीस आलिमेंट याद होने चाहिए, कैसे, देखते हैं, तो तीस आलिमेंट कॉन से आपने पास, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियां, बारिलियम, बोरोन, कारबन, नाइट्रजन, ओकसेजन, फ्लूरीन, नियोन, सोडियम, मैंगनेशियं, ऐल् क्लोरीन, आरगन, पोटेशियम, कैल्शियम, स्कैंडियम, टाइटेनियम, वनेडियम, क्रोमियम, मैगनीज, आयरन, कोबाल्ट, निकल, कॉपर, चिंक, ठीक, इतना याद कर लो, तीस एलिमेंट हैं हैं, स्टार्टिंगे, जो कि याद होने चाहिए हैं, पिर डिक्टेबल में अगर नहीं हो रहे हैं, तो फिर इस तरीके से याद कर लो, ठीक, कैसे भी, दोनों ही बातों में, फाइदा ही है हमारा, कि कोई से अभी याद हो जाए, चलेगा, दोनों याद हो जाए, तो बैस्ट है, कैमिस्ट्रिय थोड़ा सा याद करने की जुरत है, यहाँ पर, खेर तो इसे कैसे दिखते है, उस पाज आते है, ठीक है, पहले इन तीस element की configuration लिकने हम सीखेंगे, ठीक है, तो हमने कल कितना सीख लियाता है, यहां पर, वह देखते है, हमने hydrogen से नियोन तक सीख लिया, ठीक है, अब नियोन के बाद वाली पात है, ठीक है, यहाँ लिकते ता हू मुन स्धाइब को इसको हाइलाइट करने को ठ्राइ करते हैं तो इसको हम हाइलाइट करते है जो हमें निम्टाल Keeping इससी में पॉजिस से प्लोडियू थिص हम्हें स्टाइब तो सोडियम से स्टाइब करते हैं तो sodium ठीक है फिर आये का magnesium, aluminium, फिर silicon ठीक है, phosphorus, sulfur, chlorine, argon ठीक है, और potassium और calcium ठीक है, अभी 20 elements का आज target रहेगा, कौन-कौन से, sodium, magnesium, aluminium, carbon, ठीक है, a Zoom के बाद यहां पर मैंनेका लिखा यह, aluminium के बाद carbon आएगा, actually, ठीक है, aluminium, carbon, phosphorus, sulfur, chlorine, argon, ठीक है, यहां पर आ गया फॉस्फरस सल्फर क्लोरीन आर्गन पूटेसियम कैल्सियम ठीक है यह 20 elements की configuration लिखेंगे और यह भी लिखेंगे आज इतना आज का टार्गेट है कि यह configuration समय अच्छे से लिखने आ जाए एक्चली यह वाला portion है ना यह स्केंडियम से लेके जिंग तक की configuration में डी ब्लॉक हतम हो जाएगा और coordination का भी काफी important section complete हो जाएगा ठीक है तो आज का और भी ज्यादा important है मामला तो इसमें होते हैं 11 12 13 14 नंबर पर 15 पर 16 17 18 19 20 ठीक है तो 11 का मतलग पहले 1s2 फिट 2s2 फिट 2p6 कितने हो गए 6 और 410 1s2 2s2 2p6 3s में सिर्फ 1 एलग तुन जागा क्योंकि 11 भढ़ने है 6 और 410 और 11 अब 1s2 2s2 2p6 ऐसी कैसी बस 3s में 2 आ गए तो यह 12 हो गया यह 1s2 2s2 2p6 3s2 3s3 तो हो नहीं सकता फिर 3p1 ठीक है ऐसी 1s2 2s2 2p6 3s2 3p2 1s2 2s2 2p6 3s2 3p3 एसी 1s2 2s2 2p6 3s2 3p4 एसी 1s2 2s2 2p6 3s2 3p5 एसी 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 ठीक है यहां पर कंप्लेट हो गया अब पी में 6 से जाता तो आने सकते हैं अब अगला इस्टार्ट रहागा और यह कैसे आ रहे हैं तो जी ऐसे आ रहे हैं यहां पर कहा गया जो हमने यहां पर यह देखा था यहां से आ रहे हैं कि एलेक्ट्रोन कैसे बनेंगे 1s2s2p3s3p3d4s4p कि एस में 2 से जादा नहीं भढ़ सकते हैं इसमें मैक्सिमम दो पी में 6 2 6 2 10 क्योंकि दी में 10 से जादा नहीं आ सकते हैं पी में 6 2s2 2p6 3s2 3p6 ठीक है 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 ठीक है फिर आएगा 4s1 ठीक है और यहां पर 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 ठीक है यह खतम हो गया 20 तक अब आते हैं स्केंडियम से लेकर जिंक तक स्केंडियम टाइटेनियम विनिडियम क्रोमियम मैगनीज आइरन कोबाल्ट निकल कॉपर जिंक ठीक है अभी कंप्लेट करेंगे अच्छे से यह काफ़ी इंपॉर्टन सेक्शन है अच्छ है उससे पहले हम देखते हैं तो यहां पर लिख देता हूं एक्सेप्शन्स इन पैरोडिक्टेबल की सारे अक्सेप्शन आज घता हैंगो इसके बाद कुछ याद करने की जोटते हैं मैं खुद इससे से सिंप्लिफाई करने चाओँ जितना ज्यादा थारी की से पढ़ा जा सकते हो तो था है तो इसी वाली portion में सारी exceptions का था ते यह आ गई पिरोडिक्टियवल हमारे पास अब आते हैं इसके exceptions पर exceptions का तरीका है वैसे तरीका तेसानी थोड़ी बताए जाएगा टाइम लिया जाएगा उसके लिए अभी तो पैन ही नहीं आए रहा आगे है पैन भाई सब आ जाओ नहीं आ रहे अब रबड नहीं आ रही आगे रबड चलो जी पैन नहीं आ रहा आगे आजा पैन आ गया रबड आ गयी तो ड्रॉप पे जाना है पैन नहीं आ रहा यार आ गया कोई सब आ जा अरे आ जा यार शिट यार शिट यार शिट तो तरीका में बता देता हूं इतने हम फैन ढूंड लेते हैं चलो यार इससे करना पड़ेगा हमारे पास ऑप्शन नमबर टू भी है तो यहां पर हमारे पास आ जाता है तो नभ्य करोड मोटे रूठे रहेंगे प्रभु देवा टू पटाएगा क्यू टंग्रेज हो रहा तो अगें तरीका थोड़ा और पटांगे अब क्या करें केमिस्ट्री पढ़ने का तरीक है यह है ठीक है तो दुबारा से हम रिपीट करते हैं इसको कि क्या है तो यह पैन आजाए न एक बार बात खत्म है जाएगी फिर कहें इतनी टेंशन लेने फिर आजा भाई प्लीज नहीं आएगा अजी बात कर दी कि मना कर दिया इसने पैनने देखाओ मैं दिखाता हूं यहां पर पैनने बना कर दिया सब सबाने से थोड़ा सा इसको कड़ते हैं कुश द इस शेट शिट शेट शिट शिट शेट शेट चलो 90 करोड़ आ रहे यार यह एक सेकेंद वस चलो मैं इससे लिख देता हूं रब्वे, करोड, मोटे, रूठे, रहेंगे, पैलेडियम, प्रभू, पेवा, ठीक है, टूप, पटाएगा, क्यूट, अंग्रेज, औरत, ठीक है, तो यह हमारे पास नाम है कुछ जो हमें ध्यान रखना है, ठीक है, इतने पैन भी आ गया है, यह अग्रेट नूज, फाइनली पैन ने एक्सेट कर लिया आना, ठीक है, तो अभी मैं इसको वापिस से नीचे लियाता हूं, ठीक है, और यह आगे नीचे, ठीक है, पॉफेक्ट, इसे थोड़ा सा उपल कर लेते हैं, बास, अब ठीक है, तो अभी हम इसको जो है ना, डिले करोड, मोटे, रूठे रहेंगे, रूठे रहेंगे, प्रभुदेवा, टू, पटाएगा, इंग्लीश में लेकते हैं, ख्यूट, अंग्रेज, और्थ, ठीक है, तो यह तरीका है, यह क्या है, यह क्या लिखाने में, एक्सेप्शन, इन दी, एंटायर प्रिडिक्टिबल, ठीक है, तो देखते हम इसको, तो मैं से प्रिडिक्टिबल पर दिखाता हूँ, देखो, यह नब्भे, एनवी से नब्भे, सी आर से करोड, मोटे, रूठे, रहेंगे, प्रभुदेवा, टू, पटाएगा, ख्यूट, अंग्रेज, और, यह सारी एक्सेप्शन्स है, कितनी होगई, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ठीक, एक्सेप्शन्स है, पूरे प्रिडिक्टेबल में, इनको ग्रीन मार्कर से मार्क कर देते हैं, क्रोमियम, नियोबियम, मॉलिबिडनम, रूदियनियम, रोडियम, पैलेडियम, प्लाटिनम, कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, ठीक अब ऐसा कैसे वह देखते हैं, सबसे पहले, इनकी कॉन्फिगरेशन्स लिखना स्टार्ट करते हैं, ठीक है, अच्छा, इसकेंडियम की क्या है, अब इसकेंडियम पहुच गया 21, यह हो गया 22, फिर हो गया 23, फिर हो गया 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, उन लिखनी पर बीजियम स्टार्टason कंसेप्ट अज तरा रच मियंग केश्चली,ika 23, 29, 30. सिखने का कॉन्सेप्ट ही अप्ट अगर डीब्लॉक सीख लिया, तो पोरा चैप्टर डीब्लॉक क्ili खतम, साथ में और कॉइचन खतम, और आगे की सारे चैप्टर जो भी है इनार्गनिक कैमेस्ट्री के अंदर वो सब इजी हो जाएंगे इनार्गनिक कैम में बहुत जाद एक्स्टेंड नहीं करेंगे इनार्गनिक को मेन फोकस रहेगा कि लिखनी सीखनी है ठीक है सीखना क्या क्या है एक तो प्रियोडिक टेबल फूरी ठीक है सेकंड इंपॉर्टिंट जो चीज रहेगी वह आई इनार्गनिक करेंगे और सर्फेस लिवल पर चीज़े क्लियर कर देंगे कि क्या क्या है लेकिन यहां पर थोड़ा सा फोकस डालना पड़ेगा क्योंकि कई कोशन के आंसर आइनार्गनिक से आ जाते हैं उसके बाद इलाक्टो नगेटिविटी पर थोड़ा सा फोकस रहेगा ठीक है यह बहुत बेसिक चीज़ है जो कि प्रियोडिक टेबल में आ जाते हैं प्रियोडिक टेबल का यहां पर मतलब पूरा प् कि चैप्टर है चैप्टर है उस पर हम फोकस क्या क्या करेंगे कि हाइब्र डाइजेशन कैसे निकाली जाती है इसके साथ कुछ इस्ट्रक्चर्स हैं जो मैं पता होने चैजिट के बारे में ठीक है जैसे कि एस थ्री वियो थ्री बट मैं कोशिश करेंगा इसको ज्याद़ कॉंप्लिकेट ना करें सिर्फ स्लेबस से लेमेटेट चीजे ही रखें जिससे की काम अच्छे जो रहे है तो डी ब्लॉक में इस सारी चीजे काफी इंपॉर्टेंट डी ब्लॉक में सॉरी डी ब्लॉक इसको कर देंगे खतम नॉर्गनिक को एंड विल स्विच टू फिजिकल एंड और्गनिक तो यह कुछ पॉशन साइंस के अंदर जो हमें ध्यान रखने है ठीक है अब यह क्या है ना कि हम कॉन्फिगरेशन लिखनी सीख रहेते हैं तो इस केंडियम से स्टार्ट करते हैं तो देखो अच्छा मैं एक इससे पर एक चीज यहां पर क्लियर बता देता हूं देखो जैसे कि हाइड्रोजन है हीलियम है ही ना नहीं आ कर छे रण लिए ठीक है अभी यह क्या ना इसका अलग ही लेवल का इंपॉर्टेंस है यह जो इसे कहते हैं जीरो ग्रूप या फिर ली ना की रब से ठीक है यह फर्स्ट में आ गया फिर सेकेंड में आ गया थार्ड में आ गया फूर्थ में आ गया यह फिफ्ट में आ गया यह सिक्स्थ में आ गया गया अच्छा मैं एक छोटी सी चीज और यहां पर बता देता हूं कि जैसे उपर से नीचे की तरफ जा रह कई हो तो वो ता है कि तरफ जाघार है तो यहां पर आ गया वह भी वरोन कार्बन nitrogen oxygen fluorine और neon ठीक है यहाँ पर important है यहाँ पर क्या है कैल्चियम के बाद स्ट्रोंशियम स्केंडियम सरी स्केंडियम टाइटिनियम विनेडियम क्रोमियम मैगनीज आइरन कोबाल्ट निकल कॉपर और जिंक ठीक है यह हो गई हमारे सारे elements यह क्या होगा है डीब्लोक के सारे elements हो गई है अच्छे अब तो इसमें important क्या है ना लीथियम की configuration अगर लिखनी है तो simple तरीका है इसमें लिखो इससे एक चस्ट पहले वाला noble ले लो लीथियम से पहले वाला noble क्या है helium तुबारा लीथियम यहाँ पर थ्री नंबर पर और यह टू नंबर पर तो टू वाला लिखने का मतलब है बागी सारी हमने यह सब चीछ छुपा दी और बस सीधा-सीधा टूएस बन लिखे इसका मतलब वनेश्टू कवर है और टूएस बन नहीं आया समझ में अब गया और दो चार एक्जामपल लेते हैं जैसे कि बैरिलियम है बैरिलियम चार हो गया तो अग नोबल देखनी है कभी लीथियम लेलो लीथियम नहीं वेली नोबल तो यह ही है ठीक है फलोरीन तक नोबल कॉनसी रहीगी यही द्यूरियूरी घुर सिंपल भन एस तो फिर फिर तो ड्यूरी आई ऐसी करके कॉन्फिदूरेशन लिखे जा सकती है अं तिल कह तक यह configuration लिखी जा सकते है फ्लोरीन तब फ्लोरीन फ्लोरीन हो गया नो ठीक है तो यह हो गया फ्लोरीन की configuration तो सिंपल हेलियम लिखके हेलियम से 1s2 खा गया हो तो हेलियम लिखो या 1s2 लिखो एक बात है अच्छा फ्लोरीन की अब आगे की तरफ बढ़ते हैं तो फ्लोरीन के बाद है नियोन अगली नोमल गयास है इंपॉर्टेंट है तो इनकी configuration याद करने देखो इसके जैसे 1s2 है तो इसकी क्या होगी 2s2 क् सेकेंड ग्रूप में है यह 3s2 यह 4s2 यह 5s मेरी गलते होगी यहां पर सिर्फ यह S में आता है बागी सब S में नहीं आते है ठीक है इसके लिए एक्स्ट्रेम्ली सॉरी तो यह 1s2 हो गया लेकिन ही हो गया 10 है ना यह तो देखो नियोन कैसे देखेंगे नियोन होगा 10 1s2 2 2s2 2p6 ठीक है ना छेओ चार दस तो यह होगे 2p6 बस यह 2p6 यह 3p6 यह 4p6 यह 5p6 यह 6p6 6p6 ठीक है यह होगे सारे अलिमेंट्स मतलब इनकी कॉंफिगरेशन सारे नॉबल गैस के कॉंफिगरेशन अब तुम्हें सोडियम लिखना है सोडियम को गोर से देखना सोडियम हो नियोन के बाद सिर्फ क्या लिखना है जो इसकी कॉंफिगरेशन जैसे कि सुनों इसकी 1s1 तो इसकी 2s1 इसकी 3s1 इसकी 4s1 इसकी 5s1 इसकी 6s1 तो सिंपल नियोन के बाद क्या लेना है किसकी लिखना है सोडियम 3s1 बात खता यह इतना सान कर दिया कॉंफिगरेशन लिखन कि क्या समझ में नहीं आया ठीक है तो और कहां गया अतना पेज हो गया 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 अपीस मिल गया पेज हो गया ठीक है तो इतना आ गया समझ में अब ऐसी हमें मालो पोटेशियम की क्ंफिगरेशन लेग नहीं है तो पोटेशियम की की स perpetuation कैसे लेखें गये पटेशं हो गया उनेंज इससे पहले वाला यह Wooood l तो यह हो गया क् pores प्रेशियम की कांफिगेशियम है ऐसी कैल्जियम की 20 होगया किल्चियम तो आरगन लिख लो, आरगन मतलब 18 और 4S2, यह हो गया, इस तरीके से configuration लिखने असान होगी, ठीक है, अब हम next वीडियो में देखेंगे कि आगे configuration D-block में कैसे लिखी जाएंगी, उसके exceptions क्या है, उसके basis पे diamagnetic, paramagnetic कैसे देखते हैं, कुछ और important properties वगयरा, उसके बाद स्टा atomic size, ionic size, इनके sizes कैसे compare करते हैं, वो सब देखेंगे, factor negativity कैसे देखने हैं, वो देखेंगे, और कुछ basic basic चीजे, ठीक है, और उसके साथ D-block के अंदर कैसे compounds होते हैं, थोड़ा coordination वारा section भी यहां से link करेंगे, so that वो भी complete हो जाए, तो आज की lecture में इतना ही, और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बत उससे पहले, इल यहां पे से की, to all the viewers, की भाई, यहां पे, one thing which we are looking for, is to comment, comment, comments are highly appreciated, so keep commenting, so thank you for watching, and bye, signing off, Ayushengal.